आपका स्वागत है द रणवीर शो क्लिप्स में। बस देखते रहो और सीखते रहो।
पहले ये बताइए कि पापा मम्मी की मेंटालिटी क्या है, पापा मम्मी की जनरेशन की मेंटालिटी क्या है इन्वेस्टमेंट्स को लेकर, और आज के जेनजीज की मेंटालिटी क्या है, और फिर हम एक मिडिल स्ट्रैटेजी भी क्रिएट करते हैं अभी, क्योंकि ऑनेस्टली ये एक बहुत ज़रूरी कॉन्वर्सेशन भी है, पर ये एक खतरनाक कॉन्वर्सेशन भी है।
हाँ,
घर टूट सकते हैं गलत इन्वेस्टमेंट्स की वजह से।
राइट, एब्सोल्युटली,
तो एट our best, मान लो आपके घर के लिए या मेरे घर के लिए अगर हमें InvestmentStrategy बनानी होती तो draw out all three cases.
राइट,
Case A parents, case B Gen Z, case C middle ground.
right, right. तो मैं अपनी केस बताता हूँ।
जी,
मेरे parents have started saving from day one. पैसा बैंक अकाउंट में होता था, उसमें से जो भी मंथली खर्चा हुआ उसके बाद बचा हुआ पैसा एफडीज में जाता था। कोई डिस्क्रिशनरी स्पेंड्स होते नहीं थे कि बड़ी बड़ी चीज़ें लेनी है, राइट। हर चीज़ों की प्लानिंग होती थी चार या पाँच साल पहले, राइट, कि मुझे टीवी लेना है, कार लेनी है, घर लेना है। पाँच दस पंद्रह साल पहले की प्लानिंग होती थी और उसके लिए बहुत सेविंग्स होती थी। लोन लेना अपने पेरेंट्स के टाइम पे वॉज अ थिंग कि यार it's it was looked up look down कि यार आप लोन क्यों ले रहे हो, right. That was the case. और लोगों ने धीरे धीरे ग्रेजुअली पैसा बढ़ाया and then they started investing into house, फिर थोड़ा एक घर बनाया, कार बनाई, डिस्क्रिशनरी स्पेंड हुआ है। That's how the last twenty thirty years that I have seen my parents doing. Interest rates और एफडी के रेट्स बहुत इंपॉर्टेंट होते थे उनके लिए, because वो एक ही इंस्ट्रूमेंट था जहां पर आप पैसे डालते हो।
आगे बढ़ने से पहले झट से समझा दीजिए टीनेजर्स के लिए एफडी होता क्या है।
FD is the only instrument in India जिसने टाइम का पूरा टेस्ट पास किया है, जो चालीस पचास साठ सालों से इंडिया में एग्जिस्ट करता है। इंडिया का फेवरेट एसेट क्लास है, जहां पर आप जब पैसा डालते हो वो पैसा बैंकों में होता है, which are R B I governed, तो हंड्रेड परसेंट सेफ होता है और हर बैंक में up to five lakh rupees insure होता है। तो अगर कभी खुदा ना खास्ता बैंक डूब जाती है तो आपका पाँच लाख रुपए आपको आरबीआई वापस करता है। और यहाँ पर एक इंटरेस्ट रेट होता है कि यार आपको हम एक डेफिनेट इंटरेस्ट रेट देंगे, भले ही मार्केट कहीं पर भी हो, इंडिया की इकोनॉमी भी कहीं पर भी हो, कोई भी हालत हो बैंक की, इतना पैसा तो आपको गारंटीड मिलेगा। सो वो एफडीज होता है।
ओके, सेविंग्स अकाउंट और इसमें फ़र्क क्या है?
सेविंग्स अकाउंट में आपका इंटरेस्ट रेट बहुत कम होता है, आपका लॉक इन बहुत कम होता है। सेविंग्स अकाउंट का पैसा आप कभी भी यूज़ कर सकते हो, एफडी का पैसा लॉक होता है कुछ टाइम के लिए
मतलब आप बैंक को कह रहे हो कि दो साल के लिए मेरे पैसे को रखो।
रखो, और बैंक उसको लेता है, दो साल के रखता है, एक प्रेडिक्टेबिलिटी होती है, और फिर वो उसको आगे लोन की तरह देता है, जिससे बैंक पैसा कमाता है, उसमें से कुछ पैसा वो आपको देता है।
ओके, मतलब एक कंज्यूमर के पर्सपेक्टिव से आप एक कॉन्ट्रैक्ट साइन कर रहे हो बैंक के साथ, आप पैसे दे रहे हो बैंक को, ठीक है, और दो साल बाद या तीन साल बाद जो भी वो टाइम पीरियड है उसके बाद आपको एक प्रॉफिट मिल जाता है उन पैसों में से।
राइट, उन पैसों पे।
पर बैक एंड पर एग्जैक्टली क्या हो रहा है? आपने कहा कि बैंक उसी पैसों को लेकर लोन देती है, कि बैंक के भी अलग अलग फंक्शन होते हैं।
राइट, राइट, राइट,
ये बैंक का एक सर्विस है, तो इस सर्विस में से बैंक को पैसा मिला आपके थ्रू, और फिर अलग अलग सर्विसेज होते हैं जैसे कि लोन्स एटसेट्रा, और उन लोन्स पर जो इंटरेस्ट बैंक कमाती है वो इंटरेस्ट को आपके साथ शेयर करती है, करेक्ट?
राइट, राइट, बिल्कुल बिल्कुल। वो होता था पेरेंट्स के टाइम पे।
जी।
हमारे टाइम पे आई थिंक जनरेशन का ये भी एक चीज़ आ गई है कि एक सेफ्टी एसेट्स पेरेंट्स ने बना रखा है। आप अठारह उन्नीस बीस साल से कमाने लग गए हो, सैलरीज आर मच हायर, आपके बेसिक नीड्स सारे कवर है बिकॉज पेरेंट्स ने कवर कर रखे हैं, और डिजिटल कंजम्पशन बढ़ गया है, तो जिसके वजह से रिस्कियर एसेट्स में, which is riskier than bank accounts, riskier than FDs जो माने जाते हैं, वो हम करने लग गए from day one, right. So मेरे पहले सैलरी से मुझे याद है कि मैंने स्टॉक्स खरीदने लग गया था because I wanted to look different कि यार जो पेरेंट्स करते थे वो बहुत बोरिंग चीज़ है, राइट। मैं कुछ अलग करूँगा और मुझे पैसा जल्दी कमाना है, मुझे पैसा टेन एक्स ग्रो करना है।
हम्म।
अगर वो पैसा टेन एक्स ग्रो करने के लिए मुझे एफडी में रखना हो तो मुझे पाँच छः दस साल रखना पड़ेगा, इतना पेशेंस मुझ में है नहीं। और वो मेंटालिटी हो गई हमारी कि यार चीज़ें थोड़ी फास्ट करनी है, राइट, लाइफ छोटी है, राइट, तो I want to grow my money fast. और लकीली पिछले चार पाँच सालों में digital channels, digital platforms, digital awareness काफ़ी बढ़ गया। दो ये थोड़ा सरफेस लेवल पे है सारा अवेयरनेस, डेप्थ में कोई जाता नहीं है, बताता नहीं है। um, और उसके साथ फिर हम ये स्टॉक्स, म्यूचुअल फंड्स, क्रिप्टो, बाकी की सारी चीज़ों में इन्वेस्ट करने लग गए, राइट। एंड जैसे मैंने बोला कि पहले तीन चार साल में बहुत मज़ा आया बिकॉज जब भी आपने पैसा डाला वो ग्रो कर रहा है, बढ़ रहा है, दिख रहा है आपको, और आपको लग रहा है कि ये यहाँ से और ऊपर जाएगा। बट देन आई थिंक पिछले एक डेढ़ साल में जो हो रहा है, जिसकी वजह से there is a downturn, people are saying recessions हो रहे हैं, कंपनी के ले ऑफ्स हो रहे हैं, राइट, ये सारी चीज़ों में uh, वो पैसा बढ़ नहीं रहा है उतना, एंड आपके पास कोई सेफर एसेट नहीं है जिस पे आप रिलाई कर सकते हो कि यार ये पैसा मार्केट कुछ भी हो तो मेरा ग्रो करेगा। Now that creates a tension. Like मुझे याद है जब मैंने क्रिप्टो में पैसा डाला था और जब क्रिप्टो ग्रो नहीं कर रहा था, it was so much pressure कि मैं ना मेरे काम पे फोकस कर पा रहा था, ना मैं मेरे हेल्थ पे फोकस कर पा रहा था, ना मैं मेरे फैमिली पे फोकस कर पा रहा था, बिकॉज दिमाग में बस पूरा टाइम वही चल रहा था कि यार ये पैसा डूब जाएगा।
मैं ये मानता हूं कि अगर एक कॉलेज स्टूडेंट या अगर एक इंसान जिनकी उम्र पचास से ज़्यादा है, अगर उन्हें पैसों के बारे में सीखना है तो उन्हें एडवाइस लेनी चाहिए आप जैसे लोगों से जो finance में भी काम कर रहे हैं, जिनकी एज थर्टीज़ की है या फोर्टीज़ की है, क्योंकि थर्टीज़ और फोर्टीज़ वो फेज़ होता है लाइफ का जहां आप बहुत इन्फॉर्म्ड रहते हो दुनिया के बारे में, एंड थर्टीज़ के पहले इन्फॉर्मेशन नहीं होती।
राइट, राइट, बिल्कुल,
आई जस्ट टर्न थर्टी, अगर मुझे कुछ FinancialAdvice चाहिए रहती है, मैं यूजली मेरे एज के लोगों से बात करता हूँ।
Right.
आप मेरे से पाँच साल बड़े हो, तो you are the ideal person to teach me also, and you are the ideal person to teach college students and college students के पेरेंट्स।
राइट right राइट.
तो पहले ये बताइए कि आज के ज़माने में PersonalFinance Strategy होनी क्या चाहिए?
I think PersonalFinance में मुझे लगता है कि तीन चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है।
जी।
आपको थोड़ा सा स्मार्ट होना है बाकी लोगों से, आपको थोड़ा सा पेशेंट होना है बाकी लोगों से, और थोड़ा सा लक चाहिए।
हम्म।
आई थिंक ये तीन चीज़ें बहुत क्रिटिकल है और हम तीनों चीज़ों में आते हैं। बट मुझे लगता है एक चीज़ जो बहुत प्रॉब्लमेटिक हुई है पिछले चार सालों में इज़ पिछले चार सालों में क्रिप्टो छोड़ दे अगर हम, तो बाकी सारे एसेट्स में लोगों ने काफ़ी पैसा बनाया है और बहुत जल्दी बनाया है।
जैसे कि?
जैसे स्टॉक्स या म्यूचुअल फंड। पिछले चार साल में इंडियन मार्केट्स ऐसे रहे हैं चार पाँच सालों में कि आप कभी भी पैसा डालो वो पैसा बढ़ रहा था, और इसकी वजह से लोगों को लगता है कि दे आर स्मार्टर और कॉन्फिडेंस आ गया, बट एबिलिटी नहीं है।
तो पैसे इतने जल्दी मल्टीप्लाई हुए कैसे?
या सो मार्केट ही ग्रो कर रहा था। I think Indian market overall जो फाइनेंशियल पैसा इंडियन मार्केट में आ रहा था उस वजह से Indian market was growing very fast.
भाई इसका मतलब क्या है? मार्केट ग्रो कर रहा था मतलब क्या?
मतलब फॉर एग्जाम्पल जो भी, um, इन, जो भी सारा पैसा है, Indian people financialisation of India is happening लोग बोलते हैं, जहां पर जो सारा पैसा रियल एस्टेट में था, जो पैसा गोल्ड में था, जो लगभग नब्बे प्रतिशत पैसा था जो रियल एस्टेट और गोल्ड फिजिकल एसेट्स में था, वो सारा पैसा धीरे धीरे स्टॉक्स, म्यूचुअल फंड्स, बैंकों में आने लगा है कैश की जगह पे।
जी। मतलब आप ये कह रहे हो कि हमारी पेरेंट्स की जनरेशन ने मोस्टली रियल एस्टेट इन्वेस्टमेंट्स करी, गोल्ड की इन्वेस्टमेंट्स करी, फिर जब बच्चों के पास वो कंट्रोल आ गया तो बच्चों ने stockmarket में डाल दिया, करेक्ट?
राइट राइट या राइट। और कुछ कुछ आई थिंक मुझे लगता है कि पेरेंट्स की जनरेशन भी अभी रियलाइज करने लगी कि ये पैसा अभी थोड़ा थोड़ा सेव करना है।
और
Lot of that money has to go into banks, stocks, mutual funds, ऐसी वाली जगहों पर
जो पैसा रियल एस्टेट और गोल्ड में अटका था।
गोल्ड में अटका था।
ओके, अभी बताइए।
राइट। सो ये वाली चीज़ें होने लगी। uh, बाहर के दुनिया के लोग इंडियन मार्केट्स को as a potential future growth देखने लगे, तो वो पैसा इंडिया में काफ़ी आने लगा। तो इसकी वजह से आई थिंक लोगों जो ग्रोथ चार पाँच सालों में धीरे धीरे होनी थी, that growth has happened very fast in last three four years, right. और इसकी वजह से जो हम जैसे लोग हैं जो इन्फ्लुएंसर्स के वजह से stockmarket में कहीं भी पैसा डालने लगे, वो पैसा बढ़ने लगा, राइट। और हमें ऐसा लगने लगा कि हमें आता है, बिकॉज हमने कभी भी पैसा डाला वो पैसा बढ़ा। बट अगर आप पिछले एक डेढ़ साल दो साल की बात देखोगे तब लोगों को रियलाइज हो रहा है कि दिस इज़ नॉट ट्रू, ठीक है। अब वो स्टॉक्स नहीं बढ़ रहे जिस जिस एस्पिरेशन से आपने पैसे डाले थे, बहुत सी जगहों पे पैसे लूज हो रहे हैं, राइट। बहुत लोगों ने पैसा सारा स्टॉक्स और म्यूचुअल फंड में डाल दिया, जिसके वजह से अब प्रॉब्लम है कि यार there is no safety net for the people, right? So I think that is the worry that I see right now and with which we started this.
okay, मतलब जो ट्रेडिशनल इन्वेस्टमेंट मेथड्स होते थे हमारे पापा मम्मी के जनरेशन में, real estate, gold, silver, FD, जो सेफ ट्रेडिशनल मेथड्स हैं, बॉन्ड्स, व्हाट डू यू से, uh, वो एकदम प्रिडिक्टेबल होते थे।
या बॉन्ड्स, राइट
अभी दुनिया थोड़ी सी रिस्की बन गई।
राइट right <laughs>
रिस्क है तो इश्क है वाली मेंटालिटी उसकी वजह से stockmarket में पैसे डाल दिए, थोड़े से वॉलेटाइल एसेट्स में पैसे डाल दिए।
right right
पर हम पिछले चार सालों की बातें कर रहे हैं।
राइट
अगर आप एक्चुअली चालीस सालों को स्कैन करोगे तो ऐसे फेजेस आए हैं जहाँ मार्केट को ग्रोथ मिली है, पर ग्रोथ फेजेस के बाद डाउन फेजेस भी आते हैं।
हाँ हंड्रेड परसेंट सो ये ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो मैंने सीखी है। हर पाँच छः साल में लोग भूल जाते हैं कि हर पाँच छः साल में एक रिसेशन आता है।
ये दुनिया भर होता है।
ये हर जगह होता है राइट और आप भी देखो, हर पाँच छः सात साल, एक साल यहाँ वहाँ बट हर बार ये साइकिल आएगा और इकोनॉमीज साइक्लिक होता है काफ़ी। बट हम उसको जब प्रेडिक्ट करते हैं तो हम एक स्ट्रेट लाइन की तरह प्रेडिक्ट करते हैं और वो सबसे बड़ी गलती है राइट और इंडिया में मुझे ऐसा लगता है कि आज ये प्रॉब्लम इतना बड़ा इसीलिए है बिकॉज़ सबसे ज़्यादा रिटेल इन्वेस्टर हम जैसे लोग पिछले चार या पाँच सालों में ही फाइनेंशियल इसमें आए। पहले बहुत कम सुनने मिलता था कि आपकी जॉब लगी, पहला पैसा आया और आप इन्वेस्टमेंट करने लगे, ये सब नहीं होता था राइट आप गिफ्ट लेते थे फैमिली के लिए, थोड़ा बचाते थे, बाकी की कुछ चीज़ें ये वो ये वो, ओवर टाइम आप विद एज आर पेरेंट्स वो धीरे धीरे सेव करने लगते थे राइट आज पहले जॉब के साथ करने लगे राइट एंड आइडियली पैसा मूव होता है सेफर एसेट से रिस्कियर एसेट्स।
मतलब?
मतलब generally you start saving F Ds, कुछ कैश, कुछ गोल्ड, और फिर धीरे धीरे आप आपका एलोकेशन रिस्कियर एसेट में बढ़ाते हो। That's how it's the ideal way of doing things. But अभी ऐसे हो रहा है कि सारा पैसा डे वन से रिस्कियर एसेट्स में है, बिकॉज लोगों को लगता है कि वही रिस्क है तो इश्क है वाला पॉइंट, राइट?
क्यों?
चार पांच सालों में पैसा बढ़ गया तो वो यू टेस्ट दैट ब्लड, और अभी आपको वही करना है बार बार, right? And you haven't seen a down cycle. आज पिछले छः महीने एक साल में, और मे बी अगला छः महीना एक साल भी ऐसा ही होगा, जहां पे लोगों को पहली बार रियलाइज होगा कि नॉट एवरी टाइम पैसा विल ग्रो और आपका पोर्टफोलियो थोड़ा सा अलग होना चाहिए। एंड अभी मुझे लगता है कि फैमिली में सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये है कि जहाँ पे डिफरेंट टाइम होराइजन के लोग एक दूसरे से बात करते हैं। So that's why you see घर पे पेरेंट्स और बच्चों के बीच में फाइनेंशियल इन्वेस्टमेंट के हिसाब से काफ़ी क्लैशेस है, बिकॉज उनके टाइम पे जो था मेथड और आज जो मेथड फॉलो हो रहा है उसमें डिफरेंस है। And I am not saying कि दोनों सही है या दोनों गलत है, बट अभी के टाइम पे एक मिडल ग्राउंड बहुत ज़रूरी है, राइट? जिसके लिए टॉप वन परसेंट जो इंडिया के लोग होते हैं जिनके पास बहुत पैसा है, उनके पास वेल्थ एडवाइज़र है बताने के लिए। आपके और मेरे जैसों के पास कोई है नहीं बताने के लिए। And maybe some of us can make that mistake learn, but बहुत सारे लोग वो मिस्टेक करने का अफोर्ड नहीं कर सकते, right? So that's the bigger problem.
दोस्तों ऐसे ही बहुत सारे क्लिप्स अपलोड किए हैं इस चैनल पर। चैनल को एक्सप्लोर करो, देखते जाओ और सीखते जाओ।